कॉंग्रेस के S.C.C.L. की और से जिला अथ्यक्ष राजेश कुमार की ध्यक्षता में कॉंग्रेस भवन में डॉक्टर भीम राओ अम्बेदकर को शर्धांजली दी गई जिसमें विशेश रूप से अक्षे पुंच उपस्तित हुए इस मौके पर उन्होंने अपने शब्त रखते हुए कहा है कि डॉक्टर भीम राओ अम्बेदकर ने सवीधान लिखकर लोगों के अधिकारों को ना केवल सुरक्षित किया है बलकि लोगों को उन्होंने जागरुक भी किया कटे हुए है और एक बहुत ही महान शक्षियत थी जैना ने सानू पारदा सवीधान देता और हमेशा ही ओ दवयां कुछलिया लेई महलामा लेई उन्होंने काम किता और असी अथे आज ए अखवान कर देयां कि उन्होंना दे बनाए हो सवीधान ते असी लोगा नू जाब कर देया कि योन्हां दे बनाए हो साविधान दे चलन सारे चलन जे आरिवी तो बाबा करतेёр कि लोग गरें दे ही उन्होंने यक तbles वे Church सेस्लो दा फारदा धब hmभा और धा सब्सक्राइब करें कि अपने जीवन निर्वाग करें और असी नौजवान नहीं प्रेडित करें कि ओवी डक्टर भीम्राव मेधकरजी जीवी विचार रहे हैं अन्हा दे जीवी सोच से कि उन्हा नू जान जान तक पहुंचाईए ता जो असी सारे कठे मिलके अपना और इस देश्टा जड़ा मिर्मान करन्देविच सेबा गीता जड़िया सुनशित का सकी आल इंडिया कांगरस मेटितों जिला कोडिनेटर युवाज दलक कांगरस तों आज शेद संबर नो बाबा साब दी कुनेद दी ऐसे सारे कत्रेतों हैं और ये प्रण लेया थी कि बाबा साब दी कुर्वानिया बलिदान और जो ना दे विचार है ओंके जन जन तक और युवाज जिरूर जड़े और दसे जान कि उन्हाने साधे वास्ते साधे समाज वास्ते की कि किता और ये विचार जड़िया लगातार पहला भी असी इस कम कर दे पिना विचारां थे और आजे ही वैसे प्रण लेया कि कोई इन जे प्राणी ये जिनिया सलस्तामाही जब प्राणे विचार है उन्हाने नमे विचारां जिटा लेया और सभीदान लिखिया उन्हाने हमेशा सी खरया उतरें गे और सदाई बाबा साब दी जेड़ी जिला पठानकोट का एक मात्र मल्टी स्पेशालिटी हॉस्पिटल वा कॉलेज 24 घंटे एम्बुलेंस सुविधा उपलब्द डेडिकेटेड करोना वाल एक्सपिरियंस्ट स्टाफ वाइट मेडिकल कॉलेज भुंगल नियर डिल्म रिसौर्ट पठानकोट फास्ट वे पठानकोट की हर ख़बर को सोशल मेडिया पर देखने के लिए आप फास्ट वे नियूस पठानकोट यूट्यूब चैनल फेस्बुक पेज को लाइक कीजिए ट्विटर और इंस्टाग्राम पेज को फालो कीजिए और फास्ट वे नियूस पठानकोट यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूले